जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको Krishna Janmashtami से संबंधित जानकारी दूंगा। Krishna Janmashtami के तीन ऐसे उपाय जिनके करने से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। Krishna Janmashtami का दिन सबसे बड़ा दिन कहा गया है। भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। Krishna Janmashtami की रात को अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपकी पुत्र धन की मनोकामना पूरी होने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, Krishna Janmashtami के दिन जो व्यक्ति भगवान का पूजन करते हैं उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। शादी के बाद संतान का सुख नहीं मिला है तो आपको पुत्र प्राप्ति के लिए इस दिन जरूर उपाय करने चाहिए। पहला उपाय, Krishna Janmashtami के दिन भगवान कृष्ण को स्नान कराएं और स्नान कराने के बाद में व्रत का संकल्प करें। फिर भगवान के सामने बैठ कर के आप कृष्णाय वासुदेवाय हरि परमात्मने प्रणत कलेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। देवकी सुत गोविंदम वासुदेवम जगतपते देहि में तनम कृष्णम त्वामहं शरणं गतः। इन मंत्रों में से किसी भी मंत्र का आप जाप करें। संतान गोपाल मंत्र का जाप करने से पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। और कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मा प्रणत कलेशनाशाय गोविंदाय नमः, इस मंत्र का जाप करने से सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। एक माला, दो माला, पांच माला, जितना संभव हो सके आपको इन मंत्रों का जाप करना है। दोस्तों, ये मंत्र बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली हैं। इन मंत्रों का अगर आप जाप करते हैं तो आपकी किस्मत बदलने से कोई नहीं रोक सकता। भगवान प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। दूसरा उपाय, इस दिन भगवान के सामने आपको चौमुखी दीपक जलाना है। भगवान के सामने चौमुखी दीपक जलाना है और वह दीपक आप कम से कम तीन घंटे जलाएंगे। और जब तक वो दीपक जले, जब तक वो दीपक जले, आप भगवान के सामने मक्खन मिश्री, साथ ही केला और पंचमेवा जिसमें काजू बादाम आदि हों, किशमिश ना हो, और गाय का दूध, इनका भोग लगाएंगे। और मंत्र का जाप जितना हो सके उतना करेंगे। रेगुलर मंत्र का जाप ना कर सके, ज़्यादा नहीं तो पांच माला जाप आप कर लीजिए। उसके बाद में वह प्रसाद आपको खाना है। आपकी किस्मत बदलने से कोई नहीं रोक सकता। तीसरा, इस दिन भगवान को बांसुरी और पीले वस्त्र और मोर पंख, ये चीज़ें भगवान को अर्पण करनी है अपनी इच्छा बोल करके, जो भी आपके मन में कामना है। तुलसी पत्र तो आपको भगवान को समर्पित करना ही है। आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। mesh rashi, मिथुन राशि, कर्क राशि, singh rashi, कन्या राशि, तुला राशि, धनु राशि, kumbh rashi, मीन राशि, ये नौ राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं।
Krishna Janmashtami के दिन अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। साथ ही इस दिन गौ माता का पूजन भी आपको करना है। गौ माता का पूजन भी करें और ये उपाय करिए, फिर आपकी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी। भगवान कृष्ण को रात को बारह बजे आपको पंचामृत से स्नान कराना है, इस बात का ध्यान रखें। उस जल को आप पियेंगे, घर में छिड़केंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।